क्योंकि फिश खाने में तो अच्छी होती है, टेस्टी होती है, लेकिन इसमें जो प्रोटीन होता है उसकी वजह से प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए बहुत बढ़िया है। अगर आप फिश खाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। तो फिश तैयारी करते हैं, कौन सी फिश बनाई जाए? कोई सिंपल सी फिश बनाते हैं, patrani machhi पारसी डिश है। इसको बनाना कैसे है चलिए मैं आपको बता देता हूँ। इसमें जो फिश हमने ली है वो ली है पॉम्फ्रेट, और पॉम्फ्रेट को बोनलेस किया है। यदि आप नहीं कर सकते, जो जहाँ से मछली आप लेते हैं, फिश जहाँ से खरीदते हैं, वहाँ पर आप उनको बोलें तो फिश आपको बोनलेस करके दे देंगे। ये जो फिश के फिले हैं इसको एक मसाले के अंदर, एक मैरिनेट के अंदर लगाना है हमने। ये मैरिनेट क्या है मैं आपको बताता हूँ, इसमें क्या क्या डला हुआ है। मेन तो इसके अंदर है नारियल, या नारियल का मसाला है, और उसके साथ खूब सारा धनिया। अब धनिया आप जानते हैं हरा धनिया होता है और इसमें काफ़ी आयरन रहता है जो प्रेग्नेंट वुमेन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और जो कोकोनट है उसमें भी काफ़ी प्रोटीन है, वो भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी का प्रोटीन है। इसके साथ इसमें नमक और क्या डाला हुआ है, जो पेस्ट है उसके अंदर हरा धनिया, नारियल, हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा, और अब मैंने नमक डाल दिया। और इसके साथ हम डालते हैं नींबू का रस। और हाँ, ये जो हमने बनाया है पीसते समय थोड़ा सा लहसुन भी डाला है, भाई टेस्ट तो होना ही चाहिए इसके अंदर। ये इसे अच्छी तरह से मिक्स कर दिया हमने, और फिश के पीसेस इसके अंदर। और ये जो फिश है इसका नाम है patrani machhi, वो इसलिए क्योंकि इसको हम बनाते हैं केले के पत्तों में। केले के पत्ते ले लें और आप इसको काट लें। और ये जो फिश है इसका पीस ले लिया हमने, और ये जो नारियल का मसाला है थोड़ा ये भी डाल दिया ऊपर से, और इसे फोल्ड कर देते हैं। ये जो patrani machhi है इसे स्टीम भी किया जा सकता है और इसे आप तवे पे भी पका सकते हैं। ये देखिए, ये पार्सल तैयार हो गया। अब तवे पे पकाने के लिए ये तेल, थोड़ा सा तेल, तवा गरम हो गया है और अब ये जो patrani machhi है इसे हम रख देते हैं पकाने के लिए। अब ये जो फिश है इसे हम पलट लेते हैं। यहाँ पर तो हम तवे पे बना रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया, आप चाहें तो इसको स्टीम भी कर सकते हैं। स्टीमर ले लें, पानी डालें और इसको रख के स्टीम कर लें। पकने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। फिश जो है बहुत जल्दी पक जाती है, तो इसलिए ये जो रेसिपी है बहुत ही कमाल की रेसिपी है, दिखने में भी अच्छी, खाने में भी अच्छी और सेहत के लिए भी अच्छी।
पलट लेते हैं हम और अंदर मसाले में फिश पूरी तरह से पक जाएगी। हाँ, प्रेग्नेंट वुमेन के बारे में बात कर लेते हैं, उनकी डाइट के बारे में बात कर लेते हैं। प्रेगनेंसी के समय जो आइडियल वेट गेन है वो कितना होना चाहिए? करीब 10 से 12 किलो, इससे ज़्यादा नहीं। मैं जानता हूं कि बहुत सारी बहुएं जो हैं वो बहुत परेशान हो जाती हैं अपनी सास से, अपनी माओ से, कि भाई वो कहती रहती कि खाएं खाएं खाएं, और वज़न इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि परेशानी हो जाती है। इस समय मैं जानता हूँ बहुत सारी और प्रॉब्लम साथ में हो जाती हैं, कुछ लोगों का वेट बढ़ जाता है, लोगों का शुगर लेवल बढ़ जाता है, तो खाने में ध्यान रखना चाहिए। तो जो आपका वेट गेन है वो 10 से 12 किलो तक ही होना चाहिए। वैसे आपके जो डॉक्टर हैं उसके टच में रहें, क्योंकि आपकी जो कंडीशन है उसके हिसाब से वो आपको गाइड करते रहते हैं। सिर्फ ध्यान इतना रखना है कि आप जो डॉक्टर कहें उसको माने ज़रूर। वो इसलिए क्योंकि इसमें सिर्फ आपकी ज़िंदगी नहीं, आपके बच्चे की ज़िंदगी भी निर्भर करती है कि कैसी रहेगी, स्वस्थ जीवन रहेगा या नहीं। जी हाँ, शुरुआत वहीं से होती है। अब ये जो फिश है एक बार फिर पलट लेता हूं मैं, और काफ़ी गर्म हो चुकी है ये। और अब इसको आपने निकाल कर सर्व करना है। ऐसे सर्व नहीं करें, आप जब भी सर्व करना हो गर्मा गर्म तैयार करें और इसी में ही, इन पत्तों में ही सर्व करें। खोल के बिल्कुल सर्व ना करें। कुछ लोग गलती कर देते हैं कि खोल के प्लेटर में डालते हैं, उतने में ना सिर्फ जो मछली है उसका स्वाद चला जाता है, ठंडी भी हो जाती है, उसकी जो प्रेजेंटेशन है वो भी बिल्कुल नहीं रहती। आप इसी तरह से गर्मा गर्म पत्तों में फिश को दें, और जिसको खानी है, जी हाँ, जितने भी प्रेग्नेंट वुमेन है सिर्फ वो ही नहीं, सब कोई खा सकते हैं ये patrani machchi.